हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे गवर्नर की, यानी राज्यपाल की। अगर गवर्नर के पद की बात करें तो आर्टिकल एक सौ तिरपन में ये कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा, लेकिन सातवें संविधान संशोधन द्वारा, सातवां जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया उसके तहत ये कर दिया गया है कि एक से अधिक राज्यों के लिए भी एक ही राज्यपाल हो सकता है। इसके अलावा आर्टिकल 155 में इसकी नियुक्ति का प्रावधान किया गया है कि राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, राष्ट्रपति द्वारा इसे नियुक्त किया जाएगा। और वहीं आर्टिकल 155 था और आर्टिकल 156 में ये कहा गया है कि राज्यपाल जो है वो राष्ट्रपति की इच्छा तक अपने पद पर बना रह सकता है, यानी जब तक राष्ट्रपति चाहे, प्रेसिडेंट की जो इच्छा है उसी तक वो अपने पद पर बने रह सकता है। अगर राष्ट्रपति ये कहता है कि राज्यपाल को इस्तीफा देना है तो राज्यपाल को इस्तीफा देना होता है। अगर राज्यपाल का काम की बात करें तो राज्यपाल जो है वो राज्य का संवैधानिक और कार्यकारी प्रमुख है। राज्य का शासन संवैधानिक रूप से चल रहा है या नहीं, ये देखना राज्यपाल की जिम्मेदारी है। राज्यपाल जो है वो सेंटर और स्टेट के बीच में एक पुल का काम भी करता है। इसके अलावा राज्यपाल को कुछ विशेष शक्तियाँ दी गई हैं। आर्टिकल 161 में जो क्षमादान की शक्तियाँ, पार्डन की शक्ति जो राज्यपाल को मिली हुई है, वो मृत्युदंड के मामले में, जहाँ राष्ट्रपति जो हैं वो मृत्युदंड के मामले में क्षमादान दे सकते हैं, राज्यपाल नहीं दे सकते हैं। हालाँकि किसी और सजा को जो है वो राज्यपाल बदल सकते हैं। इसके अलावा आर्टिकल एक ये कहता है कि राज्यपाल की सलाह के लिए एक मंत्री परिषद होगी, यानी राज्य जो है वो किस हिसाब से चलेगा इस बात की सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी, जिसका प्रधान जो है वो मुख्यमंत्री यानी चीफ मिनिस्टर होगा। इसके अलावा आर्टिकल एक ये कहता है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति राज्यपाल करेंगे, यानी सीएम की जो नियुक्ति है वो गवर्नर के द्वारा की जाएगी और इसके लिए उसे विवेकाधिकार प्राप्त है। इसके अलावा आर्टिकल एक सौ पैंसठ में ये कहा गया है कि राज्य का महाधिवक्ता महाधिवक्ता और पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि राज्य लोक सेवा आयोग जो है और उसके अध्यक्ष की जो नियुक्ति है वो गवर्नर ही करेगा। इसके अलावा आर्टिकल एक सौ छियासठ दो छियासठ दो और एक सौ छियासठ तीन। इसमें राज्यपाल के विवेकाधिकार संबंधी शक्तियाँ दी गई हैं कि सरकार का संचालन जो है वो राज्य के विवेकाधिकार पर निर्भर करेगा। मतलब कौन सीएम होगा, चुनाव के बाद अक्सर ऐसा होता है कि स्पष्ट बहुमत नहीं होता, तो कौन मुख्यमंत्री होगा ये राज्यपाल के विवेकाधिकार पर निर्भर करता है। वो बहुमत, अगर किसी को स्पष्ट बहुमत है तो उसको, वरना किसी गठबंधन के दल को नेता को या सबसे अधिक सीट पाने वाले दल के नेता को या किसी ऐसे व्यक्ति को मुख्यमंत्री बना सकता है जो उसे लगे कि वो बहुमत साबित कर सकता है। लेकिन उस व्यक्ति को जो है वो ज़रूरी है कि राज्यपाल द्वारा दिए गए समय में ही अपना बहुमत साबित करे। ज़रूरी नहीं है कि वो विधानसभा का सदस्य को ही नियुक्त करे, लेकिन जिसे नियुक्त करे उसे छः महीने में विधानसभा या विधान परिषद अगर उस राज्य में है तो किसी एक सदन का सदस्य होना पड़ेगा। ये पावर जो है वो राज्यपाल के विवेकाधिकार की है और इसे कहीं भी चुनौती नहीं दी जा सकती। इसके अलावा आर्टिकल 174 ये कहता है कि राज्य सरकार जो है वो बिना राज्यपाल की मंजूरी के विधानसभा का सत्र नहीं बुला सकती और ना ही उसे स्थगित कर सकती। इसके अलावा आर्टिकल एक सौ चौहत्तर दो ये कहता है कि वो राज्यपाल जो है वो विधानसभा को भंग कर सकता है विशेष परिस्थितियों में। जरूरी नहीं है कि जिसने अपने मुख्यमंत्री ने अपना बहुमत खो दिया है उसे ही उसकी सलाह पर वो भंग करे, वो उसके अपने विवेक पर निर्भर है कि वो विधानसभा को भंग करे या ना करे। इसके अलावा आर्टिकल 200 में ये कहा गया है कि कोई भी विधेयक जो राज्य सरकार ने पास किया है विधानसभा से वो तभी कानून बनेगा जब राज्यपाल उस पर साइन कर देगा, यानी अपने हस्ताक्षर कर देगा। राज्यपाल किसी भी विधेयक पर अपने हस्ताक्षर कर सकता है, उसे पुनर्विचार के लिए भेज सकता है और अगर ये भी ना करे तो उसे राष्ट्रपति की मंजूरी के लिए रख सकता है। हालाँकि अगर उसने एक बार राष्ट्रपति की मंजूरी के लिए उस विधेयक को रख लिया तो इसके बाद वो बिल राष्ट्रपति के पास जाएगा और फिर राज्यपाल की भूमिका वहाँ खत्म हो जाती है। इसके अलावा आर्टिकल एक सौ चौसठ दो में ये कहा गया है कि मंत्रिपरिषद जो है वो विधानसभा के प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार होगी और अगर जिम्मेदार नहीं होती है, अपनी जिम्मेदारी तय नहीं कर पाती है तो मंत्रिपरिषद को इस्तीफा दे देना चाहिए। इसके अलावा राज्यपाल जो है वो हर फोर्टनाइट यानी हर पंद्रह दिन में दो सप्ताह में अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को भेजते हैं कि राज्य का जो शासन है वो सुचारू रूप से चल रहा है। लेकिन राज्यपाल के विवेकाधिकार और इन सबसे बड़ी जुड़ी हुई कई बातें और कई विवाद आज तक सामने आते रहे हैं। आर्टिकल तीन सौ छप्पन एक विशेष आर्टिकल है, इसके तहत राज्यपाल जो है वो किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर सकता है। अगर उस राज्य में संवैधानिक तंत्र फेल हो गया है तो राज्यपाल वहाँ राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर सकता है। इसके अलावा केंद्र और राज्यों के संबंधों को सुधारने के लिए एक 1983 उन्नीस सौ तिरासी में एक आयोग बनाया गया था, जिसे सरकारिया आयोग यानी सरकारिया कमीशन कहते हैं। इस आयोग ने एक सिफारिश दी थी कि राज्यपाल का जो पद है उस पर गैर राजनीतिक व्यक्तियों की नियुक्ति की जाए और उसके लिए मुख्यमंत्री की सलाह भी ली जाए, लेकिन आज तक ये है लागू नहीं हुई हैं ये सिफारिशें, और इसीलिए कई बार जो है वो राज्यपाल का पद विवाद का विषय भी बनता रहा है। हालाँकि राज्यपाल का जो विवेकाधिकार है उसे हमारी संवैधानिक शक्तियाँ मिली हुई हैं और आज तक हमारे देश में यही रहा है। और केंद्र और राज्य के बीच में सेतु का पुल, जो सेतु का काम है वो राज्यपाल करता है और इसके अलावा वो राज्य का जो है वो संवैधानिक प्रमुख है और राज्यपाल के नाम से ही राज्य के सारे काम होते आए हैं। Thank you.